नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और पिछले वीडियो में दोस्तों हमने बात की थी कि किस तरीके से आप फ्री इंडिकेटर्स और templates को डाउनलोड कर सकते हैं और हमने आपसे वादा किया था कि अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इन फ्री इंडिकेटर्स को किस तरीके से आपको यूज़ करना है। तो अभी हम पहली स्ट्रेटजी पे बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए राइट क्लिक करेंगे तो हमने छह अलग-अलग स्ट्रेटजी दी थी, जिसमें एक गैन की स्ट्रेटजी थी, फिबोनाची की थी, टेक सिग्नल था और आपका, अ, SPARX TRADING SYSTEM था, रेंज ब्रेकआउट था और मास्टर ट्रेंड स्ट्रेटजी थी। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे SPARX TRADING SYSTEM की। ये हमारा पेड ट्रेडिंग सिस्टम था पहले, लेकिन अभी हमने इसको पेड, अ, ट्रेडिंग सिस्टम की कैटेगरी से हटा दिया है और अभी ये हमारा फ्री इंडिकेटर बन गया है। लेकिन उसके लिए आपको हमारा Data Feed का सर्विस लेना होगा, क्योंकि ये हमारे ही सर्वर पे चलता है, किसी और के चार्ट पे नहीं चलता है। एनीवेज, आप आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं किस तरीके से इसको इस्तेमाल करना है। ट्रेडिंग करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे दो बार्स मिलती हैं। जो ऊपर वाली बार है ये आपको लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव में ट्रेड करने के बारे में बता दी, यानी कि अगर आपको लॉन्ग टर्म ट्रेड करना है, दो चार महीने के लिए ट्रेडिंग लेनी है तो आप इस वाली बार को इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो आप सिर्फ नीचे वाली बार को इस्तेमाल करेंगे। करना क्या है दोस्तों, जब एरो आता है तो हमें देखना है कि एरो आने के बाद जो कैंडल का कलर है वो रेड या ग्रीन होना चाहिए, नंबर वन। सेकंड थिंग ये है दोस्तों कि आप जब भी ट्रेडिंग करेंगे तो हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो नीचे का जो ट्रेंड है, यहाँ पर नीचे का जो ट्रेंड बता रहा है वो हमारे फेवर में होना चाहिए, यानी कि जो नीचे वाली बार है वो जब यहाँ पर सेल का सिग्नल आए तो वो रेड कलर की होनी चाहिए, ना कि ग्रीन। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ग्रीन कलर की है, तो ये वाला जो सिग्नल है इसको हम अभी नहीं लेंगे, हम इस वाले सिग्नल को लेंगे जब ये रेड हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे कहीं आप ये रेड हो रहा है तो यहाँ कहीं हम इसको सेल कर सकते हैं। और यहाँ पे कहीं पे सेल करने के बाद पंद्रह बीस पॉइंट का आप यहाँ पर टारगेट ले सकते हैं और उसके बाद निकल सकते हैं। क्रूड ऑयल का चार्ट है सेकेंडरी। अब हम दूसरे चार्ट पे चल, दूसरे सिग्नल पे चलते हैं। दूसरे सिग्नल में देखिए आपको ये बाय का सिग्नल यहाँ पर मिल रहा है। तो जब ये बाय का सिग्नल आ रहा है तो दोस्तों देखिए नीचे वाली बार जो है वो ग्रीन है, ऊपर भी ग्रीन कलर का कैंडल है, तो यहाँ पे हम बाय कर सकते हैं। और हम इसको एग्जिट कब करेंगे दोस्तों, जब हमें यहाँ पर कोई नया सिग्नल मिलता है या फिर कुछ जो प्रॉफिटेबिलिटी हमने सेट की है वो प्रॉफिटेबिलिटी हमें मिलती है। तो यहाँ पर देखिए बीस पचास पॉइंट के ऊपर गया है और जब सेल का सिग्नल आया तो ये बिल्कुल नीचे ज़ीरो बटा ज़ीरो हो गया था, तो हमें वहाँ पर इसको एग्जिट करने के लिए सोचना पड़ेगा, प्रॉफिट यहाँ पर लेना पड़ेगा। जो भी कोई सिग्नल आएगा तो उसमें नीचे यहाँ पर बॉटम पे जो बार आपको दिखाई दे रही है no calls as of now जहाँ लिखा है वहाँ पर आपको सिग्नल की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो उस सिग्नल को देखते हुए आपको ट्रेड करना है। तीसरे ट्रेड पे चलते हैं दोस्तों। तीसरे ट्रेड में क्या है कि देखिए आप ये नीचे देख सकते हैं यहाँ पर ये सेल का सिग्नल बना, लेकिन नीचे की जो बॉटम की जो बार है वो ग्रीन है, तो हमें ट्रेड नहीं करना, वेट करना है, रेड कब होगी, रेड कब होगी, रेड कब होगी, उसका वेट करना होगा। जब ही वो रेड होगी तो उसके बाद आप जाके अपना ट्रेड कर सकते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये रेड नहीं हुई, ग्रीन ही रही है, तो हम इसमें ट्रेड नहीं लेंगे। उससे पीछे सिग्नल में देखिए नीचे आपको जो एरो मिला वहाँ पर आपको जो मिला, जिस कैंडल पे एरो मिला वहाँ पर ये ग्रीन ही था, तो हम ट्रेड कर सकते हैं। अगर अदरवाइज़ हम वेट कर सकते हैं कि यहाँ पर जब ये वापस यहाँ इस लेवल पे वापस ग्रीन होता है तो हम यहाँ से अपना ट्रेड बना सकते हैं। और ऐसे ही अगले अगले ट्रेंड में जहाँ देखेंगे कि यहाँ पर सेल का सिग्नल चल रहा था और उस वक्त की जो बार का कलर था वो दोस्तों ग्रीन कलर था, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ग्रीन कलर था, तो यहाँ पर भी हम इसको ट्रेड नहीं लेंगे। इस तरीके से हमें ट्रेड लेना है। जब भी कोई नया सिग्नल आएगा आपके कंप्यूटर में एक बजर बजेगा, एक साउंड बजेगा, साउंड को देख के आपको ट्रेड करना है। नीचे बॉटम राइट साइड में आपको स्टॉप लॉस टारगेट दिख जाएंगे। स्टॉप लॉस टारगेट को अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। सिंपली आपको करना क्या है, चार्ट में जाना है, राइट क्लिक करना है, टेम्पलेट पे जाना है और SPARX TRADING SYSTEM को अप्लाई कर देना है। सिंपली इतना ही करना है। इतना करने से आपका जो चार्ट यहाँ पर जो है वो अप्लाई हो जाएगा और आपका Indicator यहाँ पे लग जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, आपको एक नई स्ट्रेटजी बताएंगे जो कि फ्री की स्ट्रेटजी आप यूज़ कर सकते हैं हमारे MT4 के साथ। अगर आपको MT4 का Data Feed परचेज करना है आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं W W W dot Mcx Sure Gain dot com पे। वहाँ सर्विस के पेज पे आपको MT4 Data Feed का पेज मिलेगा, वहाँ पर जाके आप अपना डेमो फॉर्म फिल कर सकते हैं या फिर आप अगर आपको Data Feed परचेज करना है तो आप वहाँ पर जाके परचेज कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और हैप्पी ट्रेडिंग।